अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. एक newrecipe के साथ मैं आप सबको welcome कहती हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ omelette paratha बन बनाने की बहुत ही मज़ेदार recipe. आपने बहुत तरह से पराठे ट्राई किए होंगे, बहुत तरह से आपने बन को ट्राई किया होगा, लेकिन ये जो मैं recipe शेयर करने वाली हूँ ये बहुत ही डिफरेंट है, बिल्कुल newrecipe है और आप इसे एक दफ़ा बनाएंगे तो I hope आपको ये recipe इतनी अच्छी लगेगी कि आप इस recipe को बार बार बनाना पसंद करेंगे। तो इस recipe को आपने बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस के सारे नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। चलिए जल्दी से इस recipe को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने मैदा ले लिया है और इस recipe को आप आटे से भी बना सकते हैं, अकॉर्डिंग टू your family बना लीजिएगा। यहाँ पर मैंने तीन कप के बराबर लिया है मैदा और सिंपल इसको गूंदना है। इसमें कोई भी ऐसी चीज़ ऐड नहीं करेंगे जो डिफरेंट हो। इसमें ऑयल ऐड कर दिया है, नमक ऐड कर देंगे और बस हल्का सा इसको मिक्स कर लेंगे। इसको ज़्यादा मिक्स नहीं करना जिस तरह से हम समोसे वगैरह की डो बनाते हैं उस तरह नहीं, बस हल्का सा हमने इसको मिक्स करना है और साथ ही हमने पानी डालना स्टार्ट कर देना है। सिंपल इसको गूंद कर रख लेंगे और इसकी जो डो है उसको थोड़ा सा नरम रखेंगे, जिस तरह से आम घर में आटा रखा जाता है उससे थोड़ा सा नरम। तो यहाँ पर देखिए मैं इसको गूंद लूँगी और इसको मैं रख दूँगी तकरीबन पंद्रह मिनट आपने इसको ज़रूर रखना है। तो आप देख सकते हैं कि आटा किस कदर सॉफ्ट है। इसी तरह से आपने बनाना है और पराठे भी बहुत अच्छे बनेंगे। ऊपर से पानी लगा देंगे और इसको कवर करके रख देंगे 15 मिनट्स के लिए। अब इसकी फिलिंग की तैयारी करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हमने ले लेना है अनियन, एक अदद ले लिया था मैंने, और इसके अलावा ग्रेटेड मैंने यहाँ पर कैरेट यूज़ की है, गाजर, और इसके अलावा इसमें मैंने ऐड की है बंद गोभी। इसके अलावा मैंने इसमें ऐड किए हैं आलू। आलू मैंने लंबाई में कट कर लिए थे। शिमला मिर्च ले ली है। जो सब्जियां हैं आप अपने मुताबिक ऐड कर सकते हैं। नमक ऐड कर देंगे और साथ ही मैंने इस टाइम पर ऐड कर दी है लाल मिर्च। थोड़ा सा मैं इसमें ऐड करूँगी सूखा धनिया और इसकी मिक्सिंग कर लेते हैं ताकि इसका जितना भी पानी है वो थोड़ा सा रिलीज़ हो जाए और जो सब्जियां हैं वो थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएँ। इस टाइम पर आप देख सकते हैं मैंने इसे चूल्हे पर नहीं रखा हुआ, इसी टाइम पर बस मैं इसको हल्का सा मिक्स कर लूँगी और मिक्स करने के बाद इसमें मैं ऑयल ऐड कर दूँगी टू टेबल स्पून के बराबर। बहुत ही सिंपल वे आपके साथ शेयर कर रही हूँ ऑमलेट बनाने की। तो दो अंडे ऐड कर दिए हैं और अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद मैं इसको स्टोव पर रखूँगी, यानी कि चूल्हे पर रख देंगे और ये बिल्कुल लो फ्लेम पर कुक होता रहेगा। तो आप इसी दौरान में कोई और काम भी कर सकते हैं, आपको मुसलसल खड़े रहने की भी ज़रूरत नहीं है। तो बिल्कुल लो फ्लेम पर तकरीबन तीन से चार मिनट के लिए आपने रख देना है ताकि बहुत अच्छी तरह से सब्जियां पक जाएँ। तो तकरीबन तीन से चार मिनट के लिए मैंने इसको लो फ्लेम पर रख दिया था पकने के लिए ताकि जितनी भी सब्जियां हैं वो अच्छी तरह से कुक हो जाएं।
अगर आपने ऑमलेट बनाना हो तो ये बहुत ही सिंपल वे है ऑमलेट बनाने की, आप इस तरह से भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं इसको मिक्स कर लूँगी। इसको हमने स्क्रम्बल कर देना है, अच्छी तरह से मिक्सिंग कर लेंगे क्योंकि हमने करनी है फिलिंग। इसके लंबे लंबे स्लाइसेस भी नहीं चाहिए, कुछ भी हमने कट वगैरह नहीं करना, बस अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिएगा और मिक्सिंग के दौरान ही ये हमारी फिलिंग बहुत ज़बरदस्ती तैयार हो जाएगी। अच्छी तरह से इसको जितना भी पानी है उसको खुश्क कर लेंगे और इसको ठंडा करने के लिए रख देंगे। ठंडा करने के बाद हमने फिलिंग स्टार्ट करनी है। तो देखिए बहुत अच्छे से ये रेडी हो चुका है। अब मैं इसको रख दूँगी ठंडा होने के लिए और इसी दौरान में हमारी डो भी सेट हो चुकी है। अब हम इसके पेड़े बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले थोड़ा सा मैदा डस्ट कर लेंगे और इस recipe में आपने बहुत कम जो है ये खुश्का लगाना है, ज़्यादा भर भर के मत लगाइएगा। जब नीड हो कि थोड़ा सा चिपक रहा है तब आपने यूज़ करना है। और इसका एक बिल्कुल सिंपल सा हमने पेड़ा बना लेना है इसी तरह से। और ये जो मैंने आपको डो बनाना सिखाई है ये बहुत ही परफेक्ट डो है, नरम पराठे बनेंगे, बहुत ही खस्ता बनेंगे। और इसी डो से तकरीबन पाँच के बराबर आप आसानी से पराठे रेडी कर सकते हैं, क्योंकि इसका साइज़ हमने ज़्यादा बड़ा नहीं रखना, लेकिन इसके पेड़े का साइज़ अच्छा खासा होता है क्योंकि ये बन स्टाइल बनेंगे। तो ये देखिए मैंने रेडी कर लिए हैं, पांच पेड़े बन चुके हैं और इनको मैं बेल लूँगी। और इसको आपने गोलाई में नहीं बेलना, इसको थोड़ा सा लंबाई की तरफ बेलेंगे और इसकी कोई भी एक्यूरेट शेप नहीं देनी कि गोल हो या स्क्वायर हो, बस इस तरह से हल्का हल्का इसको बेल लेंगे और पतला बेलिएगा थोड़ा सा। इसकी मैंने ओवल शेप दे दी है और ये ज़्यादा बेस्ट रहेगी फिलिंग करने के लिए। जिस तरह से लंबाई की तरफ शेप होती है इस तरह देंगे तो फिलिंग करना थोड़ी सी आसान हो जाएगी। और जब हम एक पेड़ा बनाएंगे इसका अलग से तो बहुत ही ज़बरदस्त लेयरिंग आएगी और अच्छा सा पेड़ा बनेगा। तो थोड़ा सा मैंने इसे स्ट्रेच कर लिया है। आटा देख सकते हैं किस कदर सॉफ्ट है, जिस तरह मर्ज़ी खींचिए बहुत ही आसानी से खींचेगा और फटेगा भी नहीं। तो यहाँ पर देखिए मैं देसी घी यूज़ कर रही हूँ, आप कुछ भी यूज़ कर लीजिएगा, लेकिन इस recipe की ख़ास बात यह है कि इसमें देसी घी की फिलिंग की जाती है। इस तरह से ऑयल लगाया जाता है और अच्छी तरह से भर के आपने लगा देना है। उसके ऊपर ये रख देंगे फिलिंग। तो फिलिंग भी अच्छे से कर लीजिएगा, ज़्यादा भर के नहीं करेंगे, नॉर्मल सी फिलिंग करेंगे और इस तरह से ऊपर रख के और ये वाला कॉर्नर उठाकर ऊपर रखेंगे। जिस तरह से आम हम पेड़ा बनाते हैं उस तरह से बनाएंगे, जिस तरह से लेयरिंग वाले पेड़े बनाए जाते हैं। बस इसको अच्छे से कवर कर लीजिएगा और कवर करने के बाद इसको मैं रोल आउट कर लूँगी। तो जो इसके कॉर्नर हैं उसको भी अच्छी तरह से प्रेस कर लीजिएगा ताकि जो फिलिंग है बाहर ना निकले और हल्का हल्का सा इस तरह से दबा दबा कर आपने एक रोल बना लेना है। दबाना ज़रूरी है क्योंकि अगर आप इसको प्रेस कर कर के करेंगे तो अंदर से हवा निकल जाएगी और जो पेड़ा है वो बहुत ही मज़ेदार बनेगा और जो फिलिंग है वो भी बाहर नहीं निकलेगी। तो देखिए मैंने इसको बिल्कुल सॉफ्टली रेडी कर लिया है। अब हमने इसको एक बहुत ही लेयरिंग वाले पेड़े की शक्ल देनी है। तो इस तरह से रोल आउट कर लेते हैं इसे और यकीन मानिए ये जब आप ट्राई करेंगे तो आपको एक तो बनाने में बहुत अच्छा लगेगा, बहुत मज़ा आएगा।
और जो भी इसको खाएगा वो ज़रूर आपकी तारीफ़ करेगा। इसमें इतनी ज़्यादा मेहनत भी नहीं है। जिस तरह से आमतौर पर हम एक anda paratha बनाते हैं लिक्विड वाला, या फिर इसके अंदर एक कच्चे अंडे को डालकर बनाया जाता है, उसको भी कैरी करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो ये तो बहुत ही आसान है बनाना। अच्छा, ये देखिए यहाँ पर मैंने पेड़े रेडी कर लिए थे और एक पेड़ा मैंने लिया है और बस हल्का हल्का सा इसको प्रेस करेंगे। इस पर आपने प्रेशर नहीं देना, हल्का हल्का सा प्रेस करेंगे और इसका साइज़ भी आपने बड़ा नहीं करना। यहाँ पर देखिए बस मैंने रोलिंग पिन ली है और इस तरह से इसको हमने बेल लेना है, बिल्कुल हल्का सा। इसको आपने बड़ा paratha नहीं बनाना, बिल्कुल जिस तरह से छोटे-छोटे बंस होते हैं उस तरह से इसको बनाएंगे। और ये हमारा paratha रेडी हो चुका है। जहाँ से आपको लगे कि थोड़ा सा मोटा है वहाँ से हाथों की मदद से आपने इसको प्रेस कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने ऑयल रख दिया है गर्म होने के लिए, बिल्कुल थोड़ा सा नॉर्मल सा ऑयल ऐड करेंगे। फ्राई पैन ले लें या फिर आप कोई तवा भी यूज़ कर सकते हैं, उसमें मैंने ये रख दिया है। और जितने भी मैंने बनाए हैं अभी तीन अदद रखे हैं, जितने आ सकते हैं इजीली उतने मैंने रखे हैं। कवर करके रख दिया है इसे। तकरीबन थ्री मिनट एक साइड को देंगे और इसी तरह थ्री मिनट्स दूसरी साइड को। तो टर्न करते जाएंगे और इसका जो साइज़ है वो थोड़ा सा मोटा होता है, यानी कि बन स्टाइल है ये। तो अच्छी तरह से कुक करना है तो फ्लेम को भी लो रखेंगे और कवर कर करके आपने इसको बनाना है। खाने में बहुत ही टेस्टी बनेंगे, ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। तो देखिए मैं इसको टर्न करती जा रही हूँ, ऑयल लगा दूँगी और यहाँ पर मैं देसी घी ही यूज़ कर रही हूँ। तो ये बहुत ही बेस्ट recipe है उन बच्चों के लिए जो बच्चे सब्जियों को खाना अवॉइड करते हैं। आप इस तरह से उनको ये पराठे बनाकर दे सकते हैं, ज़रूर वो इंजॉय करेंगे और ज़रूर वो लंच बॉक्स भी अपना फिनिश करके आएंगे। तो ये लंच बॉक्स की भी recipe है, ब्रेकफास्ट की recipe कह लीजिए। आप इसे शाम में चाय के साथ भी बना सकते हैं। देखिए बहुत ही परफेक्ट सा कलर आना स्टार्ट हो चुका है। अब हम इसको निकाल लेंगे। आपने टर्न कर कर के और अच्छी तरह से जिस तरह पराठे को सेका जाता है सेम उसी तरह से बनाना है। तो यहाँ पर देखिए सारे हमारे paratha बन रेडी हो चुके हैं और मैं आपको तोड़ के भी दिखाऊंगी कि अंदर से किस तरह से इसकी फीलिंग है। अभी इसको सर्व कर सकते हैं, बहुत ही खाने में टेस्टी होंगे और बहुत ही यूनिक recipe, एक दफ़ा ट्राई करके देखिएगा। ये मिनी paratha भी आप इसे कह सकते हैं, लेकिन एक paratha काफ़ी हेल्दी है और एक ही इनफ रहेगा। तो आप इसको ट्राई कर सकते हैं, सब आपकी तारीफ़ ज़रूर करेंगे कि आपने बहुत ही मज़ेदार ये पराठे रेडी किए हैं। तो recipe अच्छी लगी है तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस के सारे नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।